एक चुटकी ये हर्ब्स किसी की भी Height बढ़ा सकती है, फिर चाहे उसकी एज हो ट्वेंटी प्लस हो या फिर थर्टी प्लस। बस उसका लेने का तरीका सही होना चाहिए और होना चाहिए उसकी सही क्वांटिटी, कि कितनी क्वांटिटी में हम ले रहे हैं और किसके साथ ले रहे हैं। ये सारी बातें बहुत ज़्यादा मायने करती है। अगर हम अपनी Height को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है, अगर हमारी एज हो चुकी है ट्वेंटी प्लस या थर्टी प्लस, फिर भी हमारी Height जो हम चाहते हैं वो नहीं हुई है अभी तक, तो इस हर्ब्स को लेना ज़रूरी है। तो इस जड़ी बूटी को लेना अभी से शुरू कर दीजिए और साथ ही साथ इस जड़ी बूटी के साथ साथ Height बढ़ाने के साथ साथ इसके इतने सारे benefits हैं वो सभी को पता ही नहीं। Height बढ़ने के साथ साथ हमारी हेल्थ भी बढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर हेल्थ नहीं बढ़ेगी, हमारी वेट गेन नहीं होगा Height के अकॉर्डिंग, तो बस अगरबत्ती ऐसा लगेंगे और काफ़ी लोग देख के यही कहते रहते हैं, कमेंट्स करते रहते हैं। तो इसलिए हमारी Height के साथ साथ हमारी हेल्थ भी बनना चाहिए, तो Height बहुत अच्छी लगती है। बात कर लेते हैं सबसे पहले इसके benefits के बारे में। तो ये जड़ी बूटी होती है ashwagandha. Ashwagandha का नाम पड़ा है अश्व मतलब घोड़ा और गंध मतलब सुगंध। तो बात करते हैं इसके benefits की। तो सबसे फर्स्ट बेनिफिट ये होता है कि इसमें होता है एक नेचुरल कैल्शियम। यदि आपको कैल्शियम की कमी है, इसी की वजह से हमारी Height नहीं बढ़ती है और हम और कई सारे प्रोडक्ट्स आपने सप्लीमेंट्स ले चुके हैं, केमिकल बेस्ड सप्लीमेंट्स लिए, फिर भी कैल्शियम की पूर्ति नहीं हो रही है, तो हमें ये जड़ी बूटी ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। मैं आपको सही क्वांटिटी और सही मात्रा बताऊंगी। सेकेंड बेनिफिट ये आता है कि यदि आपकी Skin बहुत ज़्यादा डल हो चुकी है, मुरझाई सी लगती है, जैसा लगता है जैसे आप धूप में जाके होकर आए, एकदम मुरझाई हुई लग रही है, तो ये जड़ी बूटी ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। थर्ड बेनिफिट ये आता है कि यदि आपके फेस पे काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेशन हो चुके हैं या फिर डार्क स्पॉट्स हो चुके हैं या फिर चेहरा एकदम पिचका हुआ लगता है, मतलब गोल मटोल सा नहीं लग रहा है ना, तो ये जड़ी बूटी कंज्यूम करना चाहिए। ये एक बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है, मैं आप सभी के साथ ये बातें शेयर कर रही हूँ। और यदि आपको कन्फ्यूज़न है तो आप इसे गूगल सर्च भी कर सकते हैं। और फोर्थ बेनिफिट ये आता है कि ये जड़ी बूटी अगर हम कंज्यूम करते हैं ना, तो इससे बालों की ग्रोथ बढ़ती है, बालों में शाइनिंग आती है एक नेचुरल तरीके से। किसी भी प्रकार के प्रोडक्ट्स आपको लगाने की नौबत नहीं आएगी। बस आपको ये जड़ी बूटी, बस एक चुटकी ये जड़ी बूटी कंज्यूम करना है, तो Hair, Skin, हेल्थ, Height, ये सारी चीज़ों में benefits मिलने शुरू हो जाएंगे। बस एक बात का ध्यान रखना है कि ये जड़ी बूटी ले रहे हैं तो इसे कंटिन्यूस रखना है लगभग एक महीने तक। उसके बाद आपने रिज़ल्ट का एक्सपेक्टेशन करना, क्योंकि यदि आप एक दो दिन ले लेंगे फिर आप देखेंगे आईने में खड़े होंगे कि आपको जो आपने सोच के लिया है वो बेनिफिट नहीं दिख रहा है, तो कोई मतलब नहीं लेने से, क्योंकि हर एक जड़ी बूटी में एक समय होता है, उस समय तक हमें लेना ज़रूरी होता है, तभी उसका बेनिफिट हमें देखने के लिए मिलता है। फिफ्थ बेनिफिट ये आता है इस जड़ी बूटी से कि इस जड़ी बूटी को लेने से हमारी Immunity होती है स्ट्रॉन्ग। यदि Immunity स्ट्रांग होगी तो कोई सी भी प्रॉब्लम, कोई सी भी बीमारी हमें नहीं छू सकती, फिर चाहे वो दुनिया भर की कितनी भी बड़ी बीमारी या प्रॉब्लम क्यों ना हो। Immunity का सारा खेल होता है हमारी हेल्थ को, हमारी बॉडी को। आज भी आप देखोगे जो पेंडेमिक प्रॉब्लम चल रही है इस दुनिया में, वो उन्हीं को होती है जिनकी Immunity होती है वीक, क्योंकि अगर रोग प्रतिरोधक क्षमता स्ट्रांग नहीं होगी ना तो कोई सी भी छोटी से छोटी बीमारी भी हमें लग जाती है, फिर चाहे वो मौसम का बदलना हो, फिर चाहे वो घर से बाहर जाना हो या फिर कोई किसी और जगह का पानी पीना हो, ये हमें जब भी इफेक्ट करता है, इसके हमें जब भी नेगेटिव देखने के लिए मिलते हैं, ये हमारी Immunity होगी वीक, तो हमें ये सारी चीज़ें ले, ले बैठेगी। तो Immunity को मजबूत करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस जड़ी बूटी में होता है काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में Immunity स्ट्रॉन्ग करने की एक पावर, तो ये जड़ी बूटी एक बहुत एक अमृत की तरह होती है यदि हम इसे सही तरीके से लेते हैं। अब बात करते हैं इसे किसके साथ लेना चाहिए। इसे लेना चाहिए दूध या पानी के साथ, दोनों का होना, ल्यूकवार्म होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इसकी तासीर होती है गर्म। यदि गर्म तासीर वाली चीज़ें किसी को सूट नहीं होती है तो इस जड़ी बूटी को लेना चाहिए शाम के टाइम पे, खाली पेट नहीं लेना चाहिए। और जिन्हें गर्म तासीर वाली चीज़ें सूट हो जाती है तो वो उन्हें लेना चाहिए एम्प्टी स्टमक, ब्रेकफास्ट के बाद लेना चाहिए, तो अच्छा बेनिफिट मिलता है। और देखा जाए तो इस जड़ी बूटी का सही टाइम होता है रात को सोने के पहले, क्योंकि अच्छे से प्रॉपर वर्क कर पाती है Height बढ़ाने में, जिसकी वजह से हमारी Height, हेल्थ, हमारी Skin, हमारे बाल, हमारी Immunity स्ट्रांग होने में काफ़ी हेल्प करती है जड़ी बूटी। और इसे हमें लेना चाहिए ल्यूकवार्म मिल्क के साथ। अगर हम लेते हैं दूध के साथ तो इससे हमको कैल्शियम भी मिलता है मिल्क का, और साथ में जड़ी बूटी हमारी हेल्प करती है। दोनों का जब मिक्स मिक्सिंग होता है मिल्क और इस जड़ी बूटी का, तो ये काफ़ी अच्छे से हेल्प करती है हमारी हेल्थ को गेन करने में और हमारी Height को बढ़ाने में। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्ट्स आते हैं Height बढ़ाने के, उसमें नाइन्टी परसेंट केमिकल होता है और दस परसेंट होता है कुछ खास चीज़ें, पर फ़ायदा तो करता है वो प्रोडक्ट्स भी। पर बात ये आती है कि कुछ समय बाद उस केमिकल प्रोडक्ट का हमें कुछ न कुछ साइड इफ़ेक्ट भी देखने को मिल सकता है। बेस्ट ऑप्शन यही होता है कि हमें नेचुरल आयुर्वेदिक पे जाना चाहिए। यदि यदि हमें किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम है या फिर किसी भी प्रकार का हम कुछ इम्प्रूवमेंट करना चाहते हैं हमारी बॉडी में, तो हमें आयुर्वेदिक की चीज़ों को कंज्यूम करना शुरू कर देना चाहिए। अब बात आती है कि इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, नहीं हो सकते। देखो, हर चीज़ की एक लिमिट होती है, यदि हम उसे अनलिमिटेड तरीके से लेंगे तो हो सकता है कि उसका हमें साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल जाए। कोई सी भी चीज़ हो दुनिया में, चाहे आयुर्वेद हो या फिर कोई सी भी मेडिसिन क्यों ना हो, यदि हम किसी भी चीज़ की अति करेंगे, हम सोचेंगे कि हम ज़्यादा ज़्यादा खा लें हाँ, तो हमें अच्छे जल्दी से फ़ायदा मिल जाएगा या फिर अच्छा फ़ायदा मिलेगा, तो ये तरीका ये अगर दिमाग में बातें हैं तो फिर आपको इसका नुकसान भी होगा, क्योंकि हर चीज़ के नुकसान होते हैं। यदि आप ज़्यादा फल फ्रूट भी खा लेंगे तो वो भी नुकसान दे सकते हैं। आप ज़्यादा अमाउंट में अगर आप फेस पे प्रोडक्ट भी लगा लेते हैं ना तो उसका हमें रिएक्शन होता है। तो उसी प्रकार हर चीज़ में ये बातें अप्लाई होती है कि यदि आप इसे सोच के ले रहे हैं कि हम ज़्यादा क्वांटिटी में लेंगे तो हमें जल्दी बेनिफिट मिलेगा और अच्छा बेनिफिट मिलेगा, तो हो सकता है इसका नुकसान भी आपको मिल सके। तो इसकी क्वांटिटी होती है एक दिन में दो ग्राम से लेकर पाँच ग्राम के बीच में, तो ये इसकी परफेक्ट क्वांटिटी होती है। इससे ज़्यादा क्वांटिटी में हमें नहीं कंज्यूम करना चाहिए। हैवी होती है, लाइट नहीं होती है ये जड़ी बूटी, तो इसे कंज्यूम करते समय ये बात का ध्यान रखें कि इसे हमें दो ग्राम से लेकर पाँच ग्राम के बीच में हमें कंज्यूम करना चाहिए।
Ashwagandha को किस समय लेना चाहिए? Ashwagandha को लेना चाहिए एग्ज़ाम के टाइम पे, क्योंकि उस समय हमें ज़रूरत होती है कंसंट्रेशन की, स्ट्रेस फ्री रहने की और साथ में हमारी मेमोरी को बूस्ट करने के लिए, क्योंकि उस टाइम पे हमारा ध्यान सिर्फ पढ़ाई में रहता है और हम हो जाते हैं बहुत ज़्यादा स्ट्रेस से भरे हुए, एनजाइटी से भरे हुए, क्योंकि हमें एग्ज़ाम का टेंशन रहता है। तो उस टाइम पे हमें ashwagandha का चूर्ण या फिर टैबलेट फॉर्म में हमें ज़रूर कंज्यूम करना चाहिए। और इसे लेने का तरीका ये होता है कि आप या तो आप चूर्ण के रूप में ले सकते हैं या फिर टैबलेट के फॉर्म में। तो चूर्ण के फॉर्म में अगर लेना चाहते हैं, अगर आपको टैबलेट नहीं लेना पसंद है तो आपको इसे लेना होगा मिल्क, ल्यूक वार्म मिल्क के साथ या फिर ल्यूक वार्म वाटर के साथ। बेस्ट ऑप्शन होता है ल्यूक वार्म मिल्क के साथ, क्योंकि उसमें हमें ashwagandha के साथ साथ हमें कैल्शियम का भी गुण मिल जाता है मिल्क के, मिल्क में। तो इस तरीके से होता है लेने का तरीका।
अगर आपको ये जानकारी पसंद आई तो इस वीडियो को कीजिए लाइक, और देखा है चैनल को पहली बार तो करना होगा सब्सक्राइब और साथ में करना होगा बेल आइकन को क्लिक। और इस वीडियो को लास्ट तक सुनने के लिए आप सभी व्यूअर्स का बहुत बहुत धन्यवाद।